तो फाइनली पूरा का पूरा मॉडल पेपर क्वेश्चन पेपर फंस गया है। जो जो मैंने क्वेश्चन बताए थे महासंग्राम वीडियो में वही वही सेम टू सेम क्वेश्चन पूछे गए हैं। मुझे बहुत ही अच्छा फील हो रहा है। ये आज ही का पेपर जियोग्राफी का है। मैंने जब उठा के देखा और क्वेश्चन देखे तो मुझे बहुत अच्छा फील हुआ, क्योंकि मैंने जो जो क्वेश्चन बताए थे महासंग्राम वीडियो में वही आए। तो चलिए, यदि आपकी परीक्षा आने वाले दिनों में कल परसों या फिर जब भी ये जियोग्राफी यानी भूगोल की आप BA First Semester के हैं तो वीडियो आपको पूरा जरूर देखना चाहिए ताकि आपको हेल्प मिले, ठीक है। BA First year के फर्स्ट सेमेस्टर के छात्र, ठीक है, और बीएससी वाले भी देख सकते हैं, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पर पूरी जानकारी ली गई और ये इसी वर्ष अभी आज ही का पेपर ही है, ठीक, 2023 और 24 के सेशन का, ओके। और सब्जेक्ट का नाम जियोग्राफी और प्रश्न पत्र का नाम है फिजिकल जियोग्राफी। सबसे पहले अति लघुत्तरीय प्रश्न आएंगे, फिर लघुत्तरीय, फिर दीर्घ उत्तरीय, इसी तरह बढ़ेंगे। पूरी दिशा निर्देश यहाँ पर दी जाएंगी, कितने शब्दों में कितने शब्दों मतलब कितने शब्दों में क्वेश्चन का उत्तर देना, उसके लिए कितने नंबर मिलेंगे, पूरी जानकारी दी गई। आप लोग इतने स्मार्ट तो हैं ही, पढ़ ही सकते हैं, ठीक है। हम मेन आ जाते हैं क्वेश्चन पे, ठीक है। पहला क्वेश्चन का पूछा गया था भैया कि भूवैज्ञानिक समय सारणी के कितने कल्पों एवं युगों में बांटा गया था। पहला क्वेश्चन मैंने नहीं बताया था और परीक्षा में पूछा गया, इसके लिए मैं आपको सॉरी चाहता हूँ। ये प्रश्न मैंने नहीं बताया था, लेकिन प्रश्न परीक्षा में आता। लेकिन अगला प्रश्न काफ़ी हेल्पफुल है, मैंने आपको, अ, महासंग्राम वीडियो में इसके बारे में बताया भी था कि क्रोड क्या है, इससे जुड़ा क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। तो फाइनली आया भी। अगला क्वेश्चन तो मैंने गारंटी ली थी कि आएगा ही आएगा, फाइनली आया भी। भूकंप मूल एवं भूकंप अभिकेंद्र किसे कहते हैं, ये हाई लेवल क्वेश्चन लगभग लगातार पूछा जा रहा है और ये हमेशा आता है और आपकी भी परीक्षा में देखिए आ गया। अगर आपकी परीक्षा आने वाले दिनों में लगी है तो ये सिंपल और कॉमन और जनरली रिपीटेड क्वेश्चन है, जिसको आप तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला गारंटी वाला क्वेश्चन, मैंने हंड्रेड परसेंट गारंटी ली थी कि क्वेश्चन आएगा आएगा और फाइनली ये क्वेश्चन आया। कौन सा क्वेश्चन? भौतिक भूगोल की परिभाषा दीजिए या फिर भौतिक भूगोल का अर्थ बताइए या फिर आप क्या समझते हैं। ऐसे तमाम तरीके के एक ही प्रश्न के कई मॉडल से आपको पूछे जा सकते हैं, तो ध्यान रखना है, ठीक है। तो बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न है, जब जब भी परीक्षा भूगोल की होगी तब तब ये प्रश्न आएगा, भौतिक भूगोल की परिभाषा, अर्थ, आशय या फिर किसे कहते हैं, ठीक है, तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अभिजात शक्तियाँ क्या हैं, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, ठीक है। इसको भी आप लोग चाहें तो तैयार कर सकते हैं, बेशक आप इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। देखिए हम आपको वही राय देंगे जो मेरे एक्सपी-, जो मुझे आज सात आठ सा-, मतलब पाँच छः साल में जो मैंने एक्सपीरियंस किया है मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर और पिछले जो मैंने अपना खुद मैंने बिया की, बे किया है, ठीक है, तो हमने खुद एक्सपीरियंस किया है, खुद जानकारी, अ, ग्रहण की है, तो उसी हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। डेल्टा को परिभाषित कीजिए, तो डेल्टा बहुत ही हाई लेवल क्वेश्चन है, ठीक है, ये कई बार परीक्षा में आ चुका है डेल्टा, आप लोग तैयार करके जरूर जाएंगे। डेल्टा के बारे में मैंने महासंग्राम वीडियो में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है। यदि आपकी परीक्षा लगी है तो नोटबुक उठाइए और तुरंत इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए, और आप चाहें तो हमारे महासंग्राम से इसका उत्तर दे सकते हैं, या फिर आप इंटरनेट पे गूगल करके या फिर अपने पास बुक है, सीरीज है तो उसमें से पढ़ सकते हैं। कुल मिला के महत्वपूर्ण प्रश्न तुरंत नोट डाउन कर लिया करिए ताकि आपको परेशानी ना हो, ठीक है।
और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बरखान क्या है, ठीक है, बरखान, ठीक है, ये क्वेश्चन नया है, हमेशा नहीं आता है, कभी कदार आता है, तो आप चाहे तो पढ़ सकते हैं और चाहे तो इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। हमारा मुख्य उद्देश्य यही है कि आप अच्छे नंबर से पास हो, बस बस कुछ मुझे नहीं चाहिए। और वही सारे क्वेश्चन हम बताने का प्रयास करते हैं लगातार, जो आपके एग्जाम में पिछले सालों में पूछे गए हैं, उस बार आने की संभावना है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वायुमंडल, वायुमंडल के बारे में मैंने आपको अच्छे से बताया था कि आएगा आएगा आएगा, गारंटी है, और फाइनली आया भी, और आने वाले दिनों में भी ये प्रश्न आएगा ही आएगा। वायुमंडल की कौन सी गैस पराबैंगनी किरणों को सोख लेती है, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, लगातार परीक्षा में आ रहा है, आपकी परीक्षा में आया है और आएगा भी, ठीक है। वायुमंडल की विभिन्न परतें कौन कौन सी हैं, ठीक है, तो वायुमंडल की विभिन्न परतों के बारे में आपको लिखना बहुत ही टॉप और हाई लेवल का जनरली कॉमन क्वेश्चन है, जो कि परीक्षा में लगातार रिपीट हो रहा, तो आप समझ सकते हैं कितना महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इसको रट लीजिए अभी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि वो तुरंत इसको नोट डाउन करिए, इसको जरूर उत्तर पढ़ के जाइएगा। ज्वार भाटा, ज्वार भाटा बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, जो कि लगातार परीक्षा में हमेशा रिपीट होता है और इस बार भी रिपीट हुआ है और गारंटी है आने वाले दिनों में भी रिपीट होगा। तो ये क्वेश्चन तुरंत नोट कर लीजिए। इन सभी का उत्तर आपको बुक सीरीज चाहे जिसमें पढ़ लीजिए, चाहे इंटरनेट पर तुरंत सर्च करके पढ़ लीजिएगा, आपको मिल जाएगा। हमेशा रिपीटेड क्वेश्चन है। तो इसी तरह आपको अति लघुत्तरीय में कुछ यूनिवर्सिटियों में पाँच आते हैं अति लघुत्तरीय, कुछ यूनिवर्सिटियों में आते हैं दस, ठीक है। ये अलग-अलग यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन क्वेश्चन सिमिलर होते हैं, बस कुछ में पाँच पूछ लिया जाता है, कुछ में दस क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। ओके, चलिए आ जाते हैं हम लघु उत्तरीय की ओर। लघु उत्तरीय में पूरे दिशा निर्देश दिए गए हैं कि कितने प्रश्नों का उत्तर देना, कितने शब्दों में देना और उसके लिए आपको कितने नंबर मिलेंगे, ठीक है। पूरी जानकारी यहाँ पर दी गई कि भैया यहाँ पर बताया गया कि भैया तीन क्वेश्चन का उत्तर देना है, एक प्रश्न का उत्तर देने पे, क्वेश्चन का उत्तर देने पे आपको दस नंबर मिलेंगे, यानी कि तीन, तीन क्वेश्चनों का उत्तर दीजिए और तीस नंबर ले जाइए, ठीक है। ओके, पहला प्रश्न है कि पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित किसी एक सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित किसी एक सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। बहुत सारे, ठीक है, अलग-अलग सिद्धांत हैं, अलग-अलग विद्वान के अलग-अलग जो हमारे, ठीक है, भौगोलिक, ठीक है, जो हमारे समाजशास्त्री हैं, अर्थशास्त्री हैं, या फिर, ठीक है, भूगोल करता है, उनके अलग-अलग परिभाषा। तो हाई लेवल का क्वेश्चन मैंने आपको बताया था भैया, पृथ्वी, भाई जब भूगोल है तो भूगोल का मतलब यही होता है जो चीज़ें हमारे, ठीक है, जनरली जिनको हम देख सकते हैं, जो हमारे चारों ओर रहती हैं, ठीक है, समुद्र हो गया, जल हो गया, पहाड़ पठार, ठीक है, जो फिजिकली होती है, ठीक है, इन्हीं को भूगोल कहा जाता है। तो भूगोल पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित हमेशा आएगा क्वेश्चन, आज ही ये नहीं आ रहा है इसी पेपर में, अगर आपकी परीक्षा लगी तो उसमें भी आएगा और जब जब भी परीक्षा होगी उसमें आता रहेगा, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना की विवेचना कीजिए। ये भी टॉप लेवल क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया था कि भैया इसको तैयार करके जाइएगा, और भैया फाइनली आ भी गया, ठीक है। देख लीजिए आप लोग खुद प्रूफ देख लीजिए और हमारा महासंग्राम वीडियो उठा के देख लीजिए, आपको खुद पता चल जाएगा, ठीक है। और ये आपकी परीक्षा में आएगा हंड्रेड परसेंट, इसको तुरंत नोट कर लीजिए, तुरंत तुरंत नोट करिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि प्राट के विचारों के संबंध में भू संतुलन की व्याख्या कीजिए। हाँ, तो ये क्वेश्चन इस पर समझने वाली बात है।
हमने ये नहीं बताया था कि प्रोट के विचार के अनुसार आप मतलब कि भू संतुलन की परिभाषा आएगी। ये मैंने कहा था कि भू संतुलन की परिभाषा, भू संतुलन की विशेषताएँ, भू संतुलन के बारे में आप पढ़ लीजिएगा, भू संतुलन से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, ठीक है। लेकिन ये नहीं बताया था कि प्राट के विचार के संबंध में भू संतुलन आएगा, ठीक है। लेकिन भू संतुलन तैयार कर लीजिएगा, बाकी आपको नहीं भी पता रहेगा तो भू संतुलन के बारे में लिख देंगे तब भी आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भैया भूकंप, भूकंप कौन नहीं जानता, और आप लोग जानते भी और आप लोग को पता भी होगा कि ये जब जब भी परीक्षा होगी, ठीक है, अगर भूगोल का पेपर होगा तो भूकंप से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, इस बात को तय कर लीजिए, ठीक है, ठीक है, ओके। तो भूकंप बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन है और इसके बारे में आप लोग को अच्छे से मालूम है कि कंपन वाला मामला पूरा मैंने एक्सप्लेन किया है, एक एक क्वेश्चन का एक एक उत्तर आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया है, ये नहीं कि हमने क्वेश्चन ही बता दिया। महासंग्राम वीडियो में मैंने आप लोगों के लिए तैयार करके क्वेश्चन आंसर सहित पीडीएफ तैयार करके आपको प्रोवाइड की है और आप लोग समझ सकते हैं कि हम आप लोगों के लिए कितना मेहनत कर रहे हैं और आप भी मेहनत करिए ताकि आप सफलता पाएँ, ठीक है। भूकंप किसे कहते हैं और इसके प्रभाव, तो प्रभाव जानते हैं बहुत सारे भैया इम्पैक्ट पड़ते हैं, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें यहाँ तक कि गिर जाती भूकंप आने से, खास करके ये समुद्री एरिया में ज़्यादा आता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और वलित पर्वतों का जन्म भूसन्नति से हुआ है, इस कथन की व्याख्या कीजिए, ठीक है। ये क्वेश्चन कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, लेकिन भूसन्नति ये पॉइंट जो है आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये क्वेश्चन की बात नहीं कर रहे, लेकिन भूसन्नति ये पॉइंट जरूर ध्यान रखिए क्योंकि भूसन्नति से जुड़ा अति लघु उत्तर में ज़्यादा क्वेश्चन आता है, ठीक है। अगला कि शैल का वर्गीकरण कीजिए तथा आग्नेय शैलों की उत्पत्ति तथा विशेषताओं की विवेचना कीजिए। मैंने बार बार बताया था कि आग्नेय चट्टानों के बारे में पढ़ के जाइएगा, जितनी भी चट्टानें हैं, ठीक है, उनके बारे में अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। ये प्रश्न फंसेंगे फंसेंगे और फाइनली आप लोगों को एक समस्त प्रूफ भी आप लोग देख ही पा रहे हैं कि फंस भी गया और आपकी भी परीक्षा अगर लगी है तो इसको तैयार जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया पवन एवं वायु दाब में क्या संबंध है या फिर क्या अंतर है, पवन संचार पर वायु दाब के प्रभाव की व्याख्या कीजिए। तो ये क्वेश्चन मतलब कि कभी आता कभी नहीं आता, तो आप इसको पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। मेरा माने तो आप पढ़ लीजिए क्योंकि ज़्यादातर आ ही जाता है प्रश्न ये, ठीक है, लेकिन हमेशा नहीं आता, ठीक है, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। उसके बाद वायु राशियाँ का वर्गीकरण, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये भी परीक्षा में कई बार आ चुका है, ठीक है। नाइन नंबर जो क्वेश्चन दिख रहा है, ओके, ये भी आपको तैयार कर लेना। अब आ जाएंगे हम खंडसा यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की ओर। दीर्घ उत्तरीय में आपको पूरी दिशा निर्देश बताई गई, कितने प्रश्नों का उत्तर कितने शब्दों में देना, उसके लिए कितने नंबर मिलेंगे, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है दीर्घ उत्तरीय का कि भैया प्लेट, ठीक है, विवर्तनिकी से क्या अभिप्राय है, प्रमुख प्लेटों का विस्तृत वर्णन कीजिए, ठीक है। ये क्वेश्चन कभी कदार आने वाला, लेकिन प्लेटो जो एक है बहुत प्रमुख हमारे विद्वान और समाजशास्त्री हैं, तो प्लेटो से जुड़ा क्वेश्चन तो अब सिंपल सी बात है कि आएगा ही आएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
अपरदन चक्र से क्या तात्पर्य है या फिर किससे कहते हैं, परिभाषा दीजिए, ऐसा प्रश्न देखने को मिल सकता है। सामान्य अपरदन चक्र की विस्तृत व्याख्या कीजिए। हजारों बार, लाखों बार जब जब भी मैंने जियोग्राफ जियोग्राफी का पेपर बनाया है, जब जब मैंने इसकी वीडियो बनाई तब तब मैंने आपको बताया कि अपरदन जरूर तैयार करके जाइएगा, आएगा आएगा, और फाइनली आया भी। और ये क्वेश्चन अपरदन ये आपको अति लघुत्तरीय और अति लघुत्तरीय में ज़्यादा देखने को मिलता है, ठीक है, मैंने देखा है। और ये फाइनली दीर्घ उत्तरीय में भी आया, तो बहुत ही अच्छी बात है, और तैयार कर लीजिएगा। ये तो कॉमन क्वेश्चन है जो कि हमेशा रिपीट होता है, चाहे आपका वो नाइन्थ का, टेंथ का, इलेवेंथ का, ट्वेल्थ का, बीए का, किसी भी ए, किसी भी मान लीजिए क्लास का भूगोल का पेपर हो तो उसमें उष्णकटिबंधीय क्वेश्चन आता ही आता है। तो उष्णकटिबंधीय के बारे में अच्छे तैयार कर लेंगे, उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के बारे में पढ़ लेंगे। बहुत ही कॉमन, बहुत ही हाई लेवल का, टॉप लेवल का क्वेश्चन है, एग्जाम में फंसता ही फंसता है लगातार, और इस बार भी आएगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। और अगला प्रश्न है भैया दीर्घ उत्तरीय का कि प्रवाल भित्तियों की उत्पत्ति व प्रकारों का वर्णन कीजिए। ये भी टॉप लेवल का क्वेश्चन परीक्षा में नब्बे परसेंट आने को उम्मीद है, अगर आपकी परीक्षा लगी तो इसको भी तैयार कर सकते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर समाप्त होते हैं दीर्घ उत्तरीय टाइप के क्वेश्चन, ठीक है। तो इसी प्रकार का मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर पूछा गया था और आपकी भी परीक्षा तो उसमें भी ऐसे ही प्रश्न आएंगे और ऐसा ही क्वेश्चन पेपर होगा, मॉडल पेपर होगा, ठीक है। और आपको इसी प्रश्नों को उत्तर देने होंगे, ठीक है। पूरी जानकारी, पूरा मॉडल पेपर आपने देख लिया दो हज़ार तेईस चौबीस के सेशन का, उसमें कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकते हैं उनके बारे में भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अगर उन प्रश्नों को तैयार कर लेंगे, इसमें मैं आपको बता दूं इस मॉडल पेपर में जितने भी क्वेश्चन दिए गए इन सभी का उत्तर तैयार कर लीजिए। बाकी हमारी एक महासंग्राम वाली वीडियो देख लीजिए, BA first semester geography Mahasangram video success to you channel की। गारंटी दे रहा हूँ कि अगर आपकी परीक्षा जो है ना वो कितने नंबर की होगी, पचहत्तर नंबर की होगी, तो आपको साठ नंबर लाने से कोई भी रोक नहीं सकता, ठीक है। हमारी ये मॉडल पेपर पूरा सॉल्व कर लीजिए और हमारी एक महासंग्राम वीडियो देख लीजिए, बस भूगोल की गारंटी कोई भी फेल नहीं कर सकता, श्योर। और ये मॉडल पेपर हम आपको टेलीग्राम व्हाट्सएप पर प्रोवाइड करा देंगे, कोई क्वेश्चन जरूर पूछे। जय हिंद।